देखिए कैसे नन्य मुन्य हस खेल रहे हैं अपने बच्चों की खिल खिलाहट सुनकर माओ की खुशी का भी ठीकाना नहीं क्योंकि ड्यूटी करते समय अब अपने लाडले की चिंता जो नहीं सताती पहले रुदरपुर में PSC में काम करने वाली पुलिस कर्मियों को ड्यूटी की वज़ा से अपने बच्चों को घर पर छोड कराना पड़ता था हर पल चिंता लगी रहती थी कि उसने कुछ खाया की नहीं कहीं वो रो तो नहीं रहा होगा लेकिन अब इनकी टेंशन चूमंतर हो गई है और इसका पूरा क्रेडिट रुदरफुर में 31 वी PS वाहिनी में सेना नायक स्वीटी अगरवाल को जाता है जी हाँ स्वीटी ही वो महिला है जिनोंने इन माओ के माते की शिकन को समझा और विभाग की महिला कर्मियों की समस्या का हल निकाला और एक डेकेर सेंटर खुला सेना नायक स्वीटी खुड डे केर की कमान सभालती हैं और हर छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखती हैं ताकि बच्चों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो अब ड्यूटी पर जाने से पहले महिला पुलिस कर्मी अपने बच्चों को इस डे केर सेंटर पर छोड़ जाती हैं और निश्चिंत होकर ड्यूटी करती हैं महिला पुलिस कर्मियों के मुताबिक इस डे केर में बच्चों का पूरा खयाल रखा जाता है खेलने कूदने के साथ मासूमों को अच्छा खाना भी दिया जाता है बच्चों की इतनी अच्छी देखरेख से सबी माएं बेहत खुश हैं यह इसमें हम जैसे दिन भर डूटी में रहते हैं तो यहां हम अपने बच्चे छोड़ के जा सकते हैं उनके खाने पीने से लेके सोने की सारी ब्योस्ता है म्योजिक हो चाहे सारे खिलोने हो मतलब उनको खुश रखने के सारे तरीकी यहां पर किये गए हैं हमारी कमांडेंट महोदया द्वरा तो यह बहुत अच्छा मतलब हमारे लिए बहुत फाइदेमंद रहेगा है यहां पर ऐसा है कि हम लोग 24 गंडे की डूटी है हम लोगों की तो कोई टाइमिन फिक्स नहीं होता है कब डूटी जाना है तो यह एक अच्छा प्रयास है इससे कि हम जिस टाइम पर डूटी में रहेंगे तो हमें यह टैंसन नहीं रहेगा कि हमारे बच्चे कौन है कहां पर है कोई देख रहा है अधिवस की मौके पर साधना न्यूज से नना एक स्वीटी अगरवाल की कोशिश को सराता है और उन्हें सेल्यूट करता है रुदरपुर से साधना न्यूज के लिए विकास कुमार के साथ भरशाह की रिपोर्ट